नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है रेजिस्टेंस के ऊपर कि दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि हम जैसे कोई नया सर्किट बना रहे हैं या कोई अदर सर्किट हमारे पास ऐसा है जहां पर रेजिस्टेंस वन वाट का लगा हुआ है, लेकिन हमारे पास तो वहां क्वार्टर वाट का रेजिस्टेंस है, तो हम वन वाट का रेजिस्टेंस कैसे बना सकते हैं कि उस जगह पे उस रेजिस्टेंस को लगा सकें। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि देखिए जहां क्वार्टर वाट का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, जैसे कि ये छोटा रेजिस्टेंस लगा हुआ है, तो यहाँ पर तो आप बड़ा रेजिस्टेंस को लगा सकते हो, वो एकदम बढ़िया वर्क करेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन अगर बड़ा रेजिस्टेंस को हटा के आप छोटा रेजिस्टेंस को लगा दोगे तो वहां पर दिक्कत होगी, क्योंकि देखिए रेजिस्टेंस का वाटेज कब बढ़ाया जाता है, जब वहां पर या तो वोल्टेज ज्यादा हो या वहां पर एम्पियर ज्यादा हो या उससे चलने वाला जो सर्किट है उसका लोड ज्यादा हो, तब लगाते हैं रेजिस्टेंस की वाटेज को बढ़ाना। मतलब कि quarter watt, one watt, half watt, काम तीनों का सेम ही है, सिर्फ वाटेज के हिसाब से ही उसको लगाते हैं। वाट इसलिए बढ़ाना पड़ता है कि जिससे कि लोड रेजिस्टेंस पे लोड ना हो, रेजिस्टेंस को हीटिंग ना हो और रेजिस्टेंस के अंदर कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो क्वार्टर वाट का रेजिस्टेंस है वहां पर आप वन वाट लगा सकते हो, एकदम बढ़िया वर्क करेगा। दो वाट का भी लगा सकते हो। रेजिस्टेंस का वाट बढ़ाने से सर्किट में कोई प्रॉब्लम नहीं आता, लेकिन रेजिस्टेंस का वाटेज कम नहीं होना चाहिए। अब देखिए हमारे पास बहुत से भाई के कमेंट आते हैं कि सर जो रेजिस्टेंस है वन वाट का नहीं मिल रहा, अब नए नए सर्किट बना लेते हैं तो वहां पर हमें रेजिस्टेंस जो है वो कहाँ से मिलेगा। अब देखिए मैं आपको बताता हूं कि आप रेजिस्टेंस किस तरीके से उसको वन वाट में बना सकते हैं और किस तरीके से आप बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपके पास जो रेजिस्टेंस है वो है हंड्रेड ओम, यानी कि हंड्रेड ओम का आपके पास रेजिस्टेंस आपको चाहिए वन वाट में। वन वाट के अंदर आपको हंड्रेड ओम का रेजिस्टेंस चाहिए। अब आप हंड्रेड ओम कैसे बनाओगे, तो हंड्रेड ओम बनाने के लिए आपको जो है इस रेजिस्टेंस को चार बार बढ़ाना होगा पहले, यानी कि पहले हंड्रेड, फिर हंड्रेड, फिर हंड्रेड, यानी कि क्वार्टर वाट की चार, चार रेजिस्टेंस लेना होगा आपको। और चार रेजिस्टेंस कौन सी लेनी होगी आपको, चार सौ ओम्स। तो चार सौ ओम्स का तो कोई रेजिस्टेंस होता नहीं है, तो यहां पर आप क्या करेंगे, तीन सौ नब्बे ओम का रेजिस्टेंस होता है वो ले सकते हैं, या चार सौ से ऊपर का कोई रेजिस्टेंस है वो ले सकते हैं। अब देखिए यहां पर जो है चार सौ रेजिस्टेंस का आपको रेजिस्टेंस लेना है चार पीस, ये हमेशा याद रखें, चार पीस रेजिस्टेंस लेना क्वार्टर वाट का, वहां पर तभी आप वन वाट का रेजिस्टेंस उसको बना पाओगे। अब देखिए मेरे पास यहाँ पर जो ये रेजिस्टेंस है ये है मेरे पास वन के, मेरे पास ये वन के का रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस मेरे पास है ये क्वार्टर वाट, क्वार्टर वाट का रेजिस्टेंस है मेरे पास ये वन के। अब जो वन के रेजिस्टेंस होता है वो होता है हमारा हजार ओम्स, वन के का जो रेजिस्टेंस हो गया वो हमारे पास हज़ार ओम्स का होता है। अब हज़ार ओम्स का रेजिस्टेंस है तो ये रेजिस्टेंस हमारा कितना बन जाएगा अगर हम इसे वन वाट बना सकते हैं? तो यहाँ पर हम इसको चार बार घटा देंगे। अगर हम इसको चार बार घटाते हैं तो हमारा यहाँ पर जो पहले हम हज़ार का आधा करेंगे तो यहाँ पर हज़ार का आधा होगा हमारा पाँच सौ। फिर हम पाँच सौ का आधा करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा ढाई सौ। यानी कि अगर हमारे पास क्वार्टर वाट का एक हज़ार के का वन के का जो रेजिस्टेंस है, अब जैसे कि वन के का रेजिस्टेंस है हमारे पास क्वार्टर वाट में, अगर हम इसको चार रेजिस्टेंस जोड़ के हम इसे वन वाट बनाएँगे तो लेकिन वन वाट तो हो जाएगा, लेकिन इसका ओम्स घट के हो जाएगा ढाई सौ ओम्स। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, मल्टीमीटर से मैं आपको एकदम प्रैक्टिकल ही चेक करके दिखाऊँगा कि रेजिस्टेंस आप कैसे बना सकते हो। और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा तो मेरे को कमेंट में जरूर बताएँ। बस सिर्फ आपको क्या करना है, जोन सा रेजिस्टेंस आपको बनाना है उस रेजिस्टेंस के चार गुना ज्यादा बढ़ा दो और फिर वही रेजिस्टेंस जो आंसर आता है वही रेजिस्टेंस चार रेजिस्टेंस को जोड़ लो, तो आपका जो वही रेजिस्टेंस आ जाएगा। अब देखिए मल्टीमीटर को मैंने 2000 की ओम्स की रेजिस्टेंस पे कर दिया। मेरे पास ये रेजिस्टेंस है देखिए वन के, मैं आपको एकदम देखिए पास से दिखाता हूँ। ये देखिए वन के का रेजिस्टेंस है ये। अब यहाँ पर ये रेजिस्टेंस मैं आपको पहले मल्टीमीटर से चेक कराता हूँ। देखिए नौ सौ पिचासी ओम्स के आसपास आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको कैलकुलेशन दिखाया कि अगर हम चार रेजिस्टेंस को जोड़ देते हैं तो वो ढाई सौ ओम्स के आसपास आ जाएगी। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, क्वार्टर वाट का एक रेजिस्टेंस जोड़ देंगे। ये हमने जोड़ दिया इसमें क्वार्टर वाट का एक रेजिस्टेंस। तो ये रेजिस्टेंस अब हमने जोड़ा तो यहाँ पर इसके ओम्स हो गए घट के चार सौ बानवे। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरीके से काम कर रहा है। देखिए रेजिस्टेंस था हमारे पास वन के, वन के रेजिस्टेंस हमारे पास था क्वार्टर वाट में, फिर हमने इसके साथ एक और जोड़ दिया तो ये रेजिस्टेंस हो गया हमारा चार सौ बानवे ओम्स और ये रेजिस्टेंस हो गया हमारा हाफ वाट, यानी कि हाफ वाट से थोड़ा सा कम होगा, क्योंकि जब हम पैरेलल में दो रेजिस्टेंस को जोड़ते हैं तो थोड़ा सा वाटेज जो है हल्का सा कम होता है, ज़्यादा कम नहीं होता। अब यहाँ पर ये चार सौ बानवे ओम्स हो गया हाफ वाट में। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर दो रेजिस्टेंस में एक साथ और जोड़ लेता हूँ। ये भी हमारी वन की रेजिस्टेंस है और इन चार रेजिस्टेंस को एक साथ जोड़ देता हूँ। ये देखिए चार रेजिस्टेंस को मैंने एक साथ जोड़ दिया। अब यहाँ पर क्या हुआ, अब यहाँ पर जो देखिए, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ पास से। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, ये हमारा चार रेजिस्टेंस है, quarter watt, quarter watt, quarter watt, quarter watt, यानी कि चार क्वार्टर वाट का रेजिस्टेंस जुड़ गया। अब ये हो गया हमारा वन वाट का रेजिस्टेंस। अगर वन वाट भी नहीं है तो थोड़ा सा कम होगा, वन वाट से थोड़ा सा कम होता है, पूरा नहीं होगा, लेकिन फिर भी वन वाट की तरह काम करेगा। अब इस रेजिस्टेंस को फिर मैं मल्टीमीटर से चेक करता हूं तो ये रेजिस्टेंस हो गया हमारा 246 ओम्स वन वाट। तो यहां पर अब हमने इसी रेजिस्टेंस को 246 ओम्स और वन वाट में इसको बना लिया है। तो आपने देखा ये रेजिस्टेंस हमारा था वन के क्वार्टर वाट में, फिर हमने दो रेजिस्टेंस को जोड़ा तो वहां पर रेजिस्टेंस हो गया चार सौ बानवे ओम्स हाफ वाट। फिर हमने दो रेजिस्टेंस को इसके साथ और जोड़ दिया तो वहां पर वो हो गया 246 ओम्स वन वाट। तो कितने ही आसान तरीके से जो है हमने रेजिस्टेंस की वाटेज को बढ़ाया, लेकिन वाटेज बढ़ाने का जो फॉर्मूला है वो दोस्तों यही है कि रेजिस्टेंस अगर आपको 100 ओम का चाहिए, अगर आपको 100 ओम का रेजिस्टेंस चाहिए तो 100 ओम को पहले आपको चार बार जोड़ना होगा। चार बार जब आप उसको प्लस कर दोगे तो आपका आंसर आएगा 400 ओम्स। और 400 ओम्स का अब आपको सिर्फ चार पीस रेजिस्टेंस लेना होगा। चार पीस आप जब 400 ओम्स का रेजिस्टेंस लोगे तो वहां पर जब आप उसको पैरेलल करोगे तो रेजिस्टेंस तो आपका ये 100 ओम क्वार्टर वाट होगा, रेजिस्टेंस आपका 100 वा, क्वार्टर वाट में होगा चार हंड्रेड ओम। लेकिन जब आप 400 ओम्स का रेजिस्टेंस लोगे क्वार्टर वाट में तो वो पैरेलल जैसे ही करोगे तो वो वन वाट हंड्रेड ओम हो जाएगा, चार रेजिस्टेंस को अगर आप जोड़ते हो तो। यहाँ पर यही इसका फॉर्मूला है दोस्तों। कभी भी आप कोई सर्किट ऐसा बनाते हो जहां पर वन वाट का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, आपके पास वो रेजिस्टेंस नहीं है, तो इस तरीके से आप कैलकुलेशन करके उस रेजिस्टेंस को जोड़ सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूंगा।